पूछना चाहूंगी कि मल्चिंग क्या होती है और मल्चिंग करने के क्या-कया फाइदे हैं क्या-कया नुकसान है और किस-किस फसलों में मल्चिंग को किया जा सकता है मलचिंग बहुत जिम्पल तरीका सदर्ण खिसान भी इसको अपना सकता है और इसमें बहुत मतलब जो सामने जो कास्तकार है, सामने बुद्धिका, सामने जिसके पास में पैसा भी बहुत कम होगा, जैसे आपने बताया ये गरीब आदमी का, तो इसके लिए जो मल्चिंग जो पसल अपन उगाते हैं, उसमें जमीन के उपर, जमीन के उपर, अगर और कुछ भी आप बाहर से कुछ भी खरीदगर के लगाने की इस्तिति में भी नहीं है, तो आपके खेत में जो पुराना वेस्टेज जो होता है, जिसको आप थोड़ा सा उसको कूट करके, और उसमें जो पसलें उगाई जाती है, उनके जमीन पर भिछा दिये, और एक परत सी वहां उस आपने जो अपरेशन होता है, वासपी करंड होता है जिसमें पाणी उडता है, और दूसरी जो जमीन को गर्मी देता है, तो अपने जो सरदी मेश भी बचावता है और दूसरे जो चोटे-चोचे सुक्सम जीव होते हैं, जो जमीन में ही पलते हैं, उनकी वी व्रदी इसमें, जब इसको कवर मिल जाएगा, तो उसमें इनका सुनिश्चित हो जाता है, और ये जो क्रॉप जो पसनों का जो अवसेस होता है, वो परियावण की दर्से से बहु इसका उपयोग रहा है, इसके लिए खिसानों को थोड़ा विशेस विदी अपना नहीं होती है, और उसमें ये मुखे रूप से आपने जो बगिचे लगाते हैं, उनमें भी इसका उपयोग रहता है, और उसके इलावा जो सबजियां उगाते हैं, जो बैड के उपर उगा जाती है, इनमें इसका मुखे रूप से उपयोग किया जाता है, और काफी प्रचलन में आज की तारिख में तो ये हो चुका है, तो इसमें सबसे पहले आपकी आशिकता होती है, ड्रिप का होना, बुंद-बुंद शिचाई आप किसान के पास में उपलब्द हो, तो ही वो इसमीर गया बैड बना करके, पहले सबसे पहले बैड बना एगा, बैड बनाने के बाद में ड्रिप लाइन उसके एपर बैड के उपर पिछा करके, बैड मतलब सद बैड मेकर आता है, उपजें को थोड़ा उपर उठा करके, और सब्सक्या कभी की जाती है, यही विभाग आप बैड मेकर आता है इसे जमीन से इसको मिट्टी को करीब 6-9 इंच के करीब उठा देते हैं और उसी के उपर उसमें सब्सक्राइब की जाती है अब उसमें आप बीज लगाना हो या फिर आपको पोद लगानी हो तो वो उसमें लगाया जाती है तो पहले सबसे पहले आप जो ड्रिप लाइन है जो बूंदमूशी चाई वाली है वो नली को उसमे बिचा देना है और उसके बाद में मल्च को उसके उपर बिचाएंगे तो इसमें ये देखना है कि वो अच्छी कंपनी का हो तो उसमें इसको दो या तीन बार जैसे सबजी की पसल है वो ले सकता है जैसे ही फसल उसके आर्वेस्ट होगी खतम होगी उसके बाद में इसको समेट करके रख देगा और अगली फसल भी ले सकता है दो या तीन बार इसको आराम से काम ले सकता है अगर अच्छी बरांटगा हो लेता है